डियर फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग ये जो घाघरा नदी है, अपना खतरा के निशान से ऊपर जा चुकी है, जो बहुत ही परेशानी का सबब बना हुआ है ये पानी। जो ये पानी के तलहटी क्षेत्र में है, लोग अपने अच्छे स्थान की तरफ़ पलायन कर रहे हैं, क्योंकि उनके साथ में गोरू बछरू जो जंतु जानवर हैं, उनको लेकर के अच्छे जगह की ओर पलायन कर चुके हैं, जा रहे हैं। ऐसे तो अभी गाँव में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अभी लगभग दो तीन हाथ पानी बढ़ेगा तो ही गाँव को नुकसान हो सकता है। लेकिन अभी खाली बस जानवरों के लिए परेशान है। जो लोग ये दीवार क्षेत्र में नदी के आजू बाजू रहते हैं, उनको ही दिक्कत है। तो ये घाघरा नदी का ब्रांच नदी है दोस्तों। ये देखिए, ये जो नदी में जिनका घर है, वहाँ भी है। ये तो घर छोड़ करके अभी निकले नहीं हैं, लेकिन बशर्ते कुछ लोग निकल चुके हैं जो एकदम ज़्यादा पानी के करीब हैं, वो लोग भाग रहे हैं। ये हमारा ग्राम सभा paina का सीन दिखा रहा हूँ आप लोगों को। paina जो हमारा सेवेंटी टू हाईवे के नज़दीक पड़ता है। बहुत एक बड़ा गाँव, इसके नज़दीक मोनागढ़ बढ़ौना, एक डंगा आदि सब गाँव आते हैं जो ऐसे हमारे गाँव प्रभावित नहीं होते हैं, क्योंकि सभी गाँव आजू बाजू के डूब जाने के बाद हम लोगों का गाँव गाँव में पानी पहुँचता है। सो हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। जो पशु पक्षी रखे हुए हैं, पशु और जंतु जानवर रखे हैं, उनको ही थोड़ा दिक्कत आती है। देखिए पानी कितना बढ़ गया है। मैं अभी अचानक ध्यान किया, मैं साइकिल से राउंड पे था तो मैं देखता हूँ, देखा अचानक पानी बढ़ के आ गया। सो मैं सोचा एक वीडियो अपलोड करूँ। ये देखिए पूरा पानी ही पानी दिख रहा है। ये जब ज़्यादा पानी होगा तो ये रोड पे दोस्तों पानी चढ़ जाता है। रोड में चढ़ने के बाद, ये रोड पे चढ़ने के बाद भी एक आध हाथ पानी बढ़ेगा तो ही हमारे गाँव में पानी जाने का प्रॉब्लम रहता है। ज़्यादा कुछ लफड़ा नहीं है। 2008 में हमारे गाँव वालों ने अभी घर छोड़ना चालू किया था, जैसे ही पानी घटना चालू हो गया, इसलिए हमारे गाँव को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है।
तो फिर भी नुकसान तो हो जाते हैं खेती बाड़ी जानवर बहुत परेशानियाँ हो जाती हैं। और जो भी ये दीवार के धान वन गेहूँ वेहूँ बोए जाते हैं सब डूब जाते हैं, फ़सलें सड़ जाती हैं। तो इसलिए किसान थोड़ा बहुत कम मात्रा में धान की रोपाई करते हैं, बस गेहूँ की बुआई करते हैं लोग। तो ओके दोस्तों, बाय। आज का वीडियो यहीं तक ख़त्म करता हूँ मैं। So please thank you, see my video and share, subscribe also.